नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस Video में हम आपको बताएंगे HSSC Gram Sachiv की परीक्षा में पूछे जाने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का एक mock test paper. और दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। शेयर करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना। अगर दोस्तों आपको ऐसा ही मॉक टेस्ट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक दे दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों समय को न गंवाते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा गुप्त शासक जिसके शासनकाल में चीनी यात्री फाह्यान भारत आया था? तो इसका सही आंसर होगा चंद्रगुप्त द्वितीय आया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का प्रथम उपग्रह कब छोड़ा गया था? तो इसका सही आंसर होगा 19 अप्रैल 1975 को छोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भक्ति आंदोलन का प्रवर्तक निम्न में से किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा रामानुजाचार्य को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान की चौथी अनुसूची में से किसका वर्णन है? तो इसका सही आंसर होगा राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों की राज्यसभा प्रतिनिधित्व का वर्णन है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कॉफी किस क्षेत्र का पौधा है? तो इसका सही आंसर होगा यह उष्णकटिबंधीय पौधा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मालविकाग्निमित्र किसने लिखा है? तो इसका सही आंसर होगा यह कालिदास ने लिखा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 1919 में रोल्ट एक्ट किस लिए प्रसिद्ध हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा संदेह के आधार पर गिरफ्तारी के लिए प्रसिद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान के पांचवें भाग में किसका वर्णन मिलता है? तो इसका सही आंसर होगा महालेखा नियंत्रण का, महान्यायवादी का, संसद का, उपरोक्त सभी का वर्णन मिलता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा पृथ्वी का निकटतम ग्रह शुक्र ग्रह है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर शुरू हुए, जिन्होंने किसकी खोज की थी? तो इसका सही आंसर होगा उन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है?
तो इसका सही आंसर होगा बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा दिखता है? तो इसका सही आंसर होगा उल्टा होता है परंतु सीधा दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर किसके द्वारा रखी जाती है? तो इसका सही आंसर होगा यह गुरुत्व के द्वारा रखी जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत चालकता की यूनिट क्या है? तो इसका सही आंसर होगा मो, यह विद्युत चालकता की यूनिट है, एम एच ओ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पीवीसी किसके बहुलकीकरण द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह विनाइल क्लोराइड के बहुलकीकरण द्वारा प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ट्राटियम किसका समस्थानिक है? तो इसका सही आंसर होगा यह हाइड्रोजन का समस्थानिक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आधुनिक आनुवंशिकता का सिद्धांत किसने दिया था? तो इसका सही आंसर होगा यह ग्रेगर मेंडल ने दिया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा किसमें रूपांतरण होती है? तो इसका सही आंसर होगा यह रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी के वायुमंडल में कौन सी गैस विपुल मात्रा में है? तो इसका सही आंसर होगा यह नाइट्रोजन गैस है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कोशिका के चार अवयवों में उस कोशिका को पहचानिए जो पौधे की कोशिकाओं में पाई जाती है किंतु जानवर की कोशिकाओं में नहीं पाई जाती। तो इसका सही आंसर होगा वह कोशिका कला है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अम्ब शब्द का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा माता, जननी और धात्री, यह अम्ब शब्द के पर्यायवाची शब्द हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जननी शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा है?
तो इसका सही आंसर होगा नी प्रत्यय लगा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सी वर्तनी सही है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से तिलांजलि, यह वर्तनी सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जो अल्प कम जानता है वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा इसके लिए अल्पज्ञ, यह शब्द सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रत्यय में उपसर्ग कौन सा लगा है? तो इसका सही आंसर होगा इसमें प्रति उपसर्ग लगा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हिरण का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा इसका सारंग शब्द समानार्थी शब्द है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वीर प्लस अंगना की संधि कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा वीर प्लस अंगना की सही संधि वीरांगना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्य है? तो इसका सही आंसर होगा मजदूरों ने काम किया और पैसा लिया, यह एक संयुक्त वाक्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से आज्ञावाचक वाक्य का चयन कीजिए। तो इसका सही आंसर होगा तुम मेरे साथ घर चलो, यह एक आज्ञावाचक वाक्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जिला कुरुक्षेत्र की शाहबाद सरकारी चीनी मिल की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे में की गई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा की कौन सी नहर दिल्ली में ओखला नामक किस स्थान से यमुना नदी से निकाली गई है? तो इसका सही आंसर होगा हरियाणा की गुड़गांव नहर, यह दिल्ली के ओखला नामक शहर से यमुना नहर नदी से निकाली गई है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा प्रदेश में शराबबंदी कानून कब लागू किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा हरियाणा प्रदेश में शराबबंदी कानून 1 जुलाई 1996 में और 2 जुलाई 1998 में दो बार लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा राज्य में मद्य निषेध कानून को और भी कठोर बनाने के लिए पंजाब आबकारी अधिनियम किस सन में संशोधित किया गया?
तो इसका सही आंसर होगा वर्ष 1914 को संशोधित किया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी विवाह शगुन योजना कब आरंभ की गई? तो इसका सही आंसर होगा 14 मई 2005 को आरंभ की गई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य में लाडली सामाजिक सुरक्षा भत्ता योजना कब लागू की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा 1 जनवरी 2006 को लागू की गई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा सरकार द्वारा स्वतंत्रता सेनानियों को सम्मानित करने का निर्णय किस वर्ष लिया गया था? तो इसका सही आंसर होगा वर्ष 1981 में लिया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, युद्ध सेवा मेडल प्राप्त करने वाले सैनिकों को नगद राशि, वार्षिक और भूमि के बदले नगद राशि देने की स्कीम 1988 में बंद कर दी गई थी, उसे बंसीलाल की सरकार द्वारा पुनः कब चालू किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा उसको अप्रैल उन्नीस सौ सतानवे में चालू किया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चरखी दादरी व सूरजपुर का प्रमुख उद्योग कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा यह सीमेंट उद्योग है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फरीदाबाद के निकट स्थित गांव सीही किस प्रसिद्ध भक्त कवि की जन्मस्थली माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सूरदास भक्त की जन्मस्थली माना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य में सर्वाधिक उत्पादकता निम्न में से किसकी है? तो इसका सही आंसर होगा राज्य में सर्वाधिक उत्पादकता निम्न में से गेहूं की है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य के महेंद्रगढ़ जिले में किस स्थान पर एक वीर्य बैंक स्थित है जहां पर तरल नाइट्रोजन प्लांट लगा हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा यह नारनौल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य का कौन सा जिला खुम्बी मशरूम के उत्पादन में देश में अग्रणी है? तो इसका सही आंसर होगा यह सोनीपत जिला अग्रणी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा में एकमात्र परमवीर चक्र विजेता जांबाज सैनिक कौन है?
तो इसका सही आंसर होगा हरियाणा में एकमात्र परमवीर चक्र विजेता ले कर्नल होशियार सिंह जाबाज सैनिक हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा राज्य में सर्वाधिक बाजरा किस जिले में होता है? तो इसका सही आंसर होगा महेंद्रगढ़ जिले में होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शिवालिक की पहाड़ियों से हरियाणा प्रदेश कौन सी नदी निकालता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से घग्गर, मारकंडा और टांगरी, ये सभी नदियां हरियाणा प्रदेश के शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के संविधान के अनुच्छेद बयासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्य के मध्य आवंटन कि, किस जनगणना के आधार पर है? तो इसका सही आंसर होगा 1971 की जनगणना के आधार पर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ओजोन छिद्र का निर्माण किस पर सर्वाधिक है? तो इसका सही आंसर होगा अंटार्कटिका के ऊपर सर्वाधिक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कोस मीनारों का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर होगा कोस मीनारों का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान 1900 अगला क्वेश्चन है दोस्तों, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान सोलह में धार्मिक नीति के विरोध में निम्न में से कौन सा विद्रोह हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा सतनामी विद्रोह हुआ था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन राष्ट्रपति को उसके कार्यालय से हटा सकता है? तो इसका सही आंसर होगा संसद, यह राष्ट्रपति को उसके कार्यालय से हटा सकता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रति हेक्टेयर सर्वाधिक चावल का उत्पादन किस राज्य में होता है?
तो इसका सही आंसर होगा पश्चिम बंगाल में होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत किस सदी के अंत में हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा यह 19वीं सदी के अंत में हुई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का मानक समय जिस देशांतर रेखा के तुल्य है वह रेखा निम्न में से किस शहर के पास से होकर गुजरती है? तो इसका सही आंसर होगा वह इलाहाबाद शहर के पास से होकर गुजरती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत रत्न सबसे पहले किसको मिला था? तो इसका सही आंसर होगा डॉक्टर सी वी रमन को मिला था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से कितना छोटा है? तो इसका सही आंसर होगा 43 किलोमीटर छोटा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रिक्टर स्केल की तीव्रता मापने के लिए किसको प्रयुक्त किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा भूकंप को प्रयुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में वित्त आयोग का प्रधान कार्य क्या है? तो इसका सही आंसर होगा केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व का वितरण करना, यह वित्त आयोग का प्रधान का कार्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एड्स क्या है? तो इसका सही आंसर होगा एड्स विषाणु जनित रोग है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर के किस तंत्र से नेफ्रॉन का संबंध है? तो इसका सही आंसर होगा उत्सर्जन तंत्र से नेफ्रॉन का संबंध है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कृत्रिम वर्षा और मेघ बीजन क्लाउड सीडिंग के लिए प्रयुक्त तरल रसायन कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा सिल्वर आयोडाइड, सोडियम क्लोराइड और शुष्क बर्फ, ये सभी कृत्रिम वर्षा और मेघ बीजन क्लाउड सीडिंग के लिए प्रयुक्त तरल रसायन हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हीरा विद्युत का कुचालक है क्योंकि?
तो इसका सही आंसर होगा हीरा विद्युत का कुचालक इसलिए है क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी समुद्र का रंग नीला प्रतीत होता है क्योंकि उस पर पड़ने वाली सूर्य की किरणें कैसी होती हैं? तो इसका सही आंसर होगा क्योंकि उस पर पड़ने वाली सूर्य की किरणें प्रकीर्णित हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा में किस प्रकार के मत की पहली बार गणना हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा हरियाणा में ईटीपीबीएस के प्रकार की मत की पहली बार गणना हुई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फतेहाबाद की किस लड़की ने 22 मई को माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराया था? तो इसका सही आंसर होगा मनीषा ने 22 मई को माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराया था। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर मिलती रहे। और दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप ऐसे ही क्वेश्चन वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।